आणि बोड शिक्षा कड़ा मांदे आने तुम्हें जे गाड़ा भी रुपेरी पड़ेया वर पहिले आन्दाइच गावून एंट्री गेतली तेस गाड़ा तुम्हें सथी जाते तरण उतला ही हिरों कि वह हिरोईन्स वह इला अपला गाण जिवाल जास्ता आड़ी अपला रुदया चा जवर अस्ता तर मी आले, मी पहिला, मी जिंकला अस मी आज आत्मा विश्वास ने मडोश अक्ते तरण तुम्ही सग्रा निमल आपला से देला तरा तक में प्राण तुम्ही सठी गाती है तरा तुम्ही सठी झाल झाल पूल सार्ड का वहुट सो रखा गया क्या देखिए कैसा लगा वहुट दिल खुश हो गया यह सब और वाकि अच्छा सिर्व इतना नहीं यह तो ठैंक्स कहना चाहिए हमारे मुंबेन महानगर पालिका को परदेशी साब को जो यहां के सर्वे सर्वा इनके और इनके साफ नहीं जिस तरह से सब एक्जिबिशन हमारे सामने रखा है कमाल का है बहुत ही खुशूरत है बस इतना तो है कि अगली बार सुबह सुबह आना पड़ेगा क्योंकि बेड में ज्यादा तर उसके मजा ने लूट सकते लेकिन सब देखकर तो हमारे घर में जितना भी हम रख सकते हैं तुलसी तो होती है हमारे हरे के घर में और भी कुछ थोड़ा सा जो च्छाओं के लिए होते वह दो भी रखो के तो दिल को सुकून तो मिलता भी है और ऑक्सिजन भी मिलता है तो सब मिलके छोटा-चोटा अगर एक भी पौदा दखाएंगे तो काफी कुछ पर्क पड़ेगा तो अधिक लोग पेड़ लगाए पेड़े पेड़ो को काटना पड़ता अगर मानलों 10,000 पेड़ काट लिए तो 20,000 पेड़ लगाने की जिम्मेदारे भी उतनी कंपल सरी होनी चाहिए कहीं नहीं तो उसको कॉम्पेंसेट क करना भी चाहिए यहां अनी के बाद प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट तो होता है लेकिन कोई बताता नहीं जब तक मैदान में नहीं उतर देना तब सब्सक्राइब को जानते हैं मुंबई टाफिक पुलिस ने अच्छा मुहिम सुरु किया है लोगों के अधरनेस के लिए अग अपने आप निकल जाएंगे वो थोड़ी वहां तंबू गाड़ने के लिए हर एक को जाना है तो पता ने क्यों लोगों को लगदा कि हौन बजाने से लाल का हरा हो जाएगा नहीं होना जाए बहुत ही गलत है एक डिसीपी कैसे मसें देंगे सार नहीं होंकिंग मत करो जैस जैसे घ्रीन होता है जैसे हराब सिगनल ला जाता है अपने आप सभी के साथ हम भी निकल जाएंगे जीतेंद्र परदेशी सहाब ने मुझे इस बार भी बुलाया है और पिछले चार-पांस सारों से मैं लगाता रारी मुझे एक्चली मुझे में रहते वी पता नहीं था कि ऐसा फ्लावर शो होता है बी-म-सी का लेकिन जीतेंद्र जी ने मुझे ये फ्लावर शो दिखाया और हम सब प्रेमी होते हैं इसके जाड, फूल, पत्ते, मन को बड़ी प्रसंदता देते हैं मेरी मा भी गाड़ने का शौक रखती हैं मुझे भी है शौक लेकिन इतना समय ने मिलता लेकिन मैं यहां सब को बढ़ाई देना चाहती हूँ ये सब बी-म-सी के वरकर हैं जिनों कि अधिशने प्रतिस्ता दिया है बिल्कुल चलनी चाहिए क्योंकि मुंबई को को चन्गल कहा जाता है तो कि भले आप 200 पेड्ड काटेंगे उसके बदले में 100 पेड्ड लगाएंगे उसमें से 100 पेड कब बड़ेंगे और उसमें से कितने मरेंगे इतने सर्वाइब हो जा मतलब सौ के सौ रिपलेस होना तो डिफिकल्ट है ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी कार्षेड भी चाहिए, ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, लेकिन उसके लिए पर्यावरण का बली नहीं चड़ाना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है, उसको कोई बीच का मार्ग कोई ढ दूड़ना चाहिए, क्योंकि बहुत सारों की भावनाएं को दुख पहुचाया, एन्वायरमेंटलिस्ट हैं, लेकिन वो एक्टिविस्ट हैं, वो रस्ते पे उतरते हैं बचारे, लेकिन मुझे लगता है रुक्षों को बचाना चाहिए, एक समान इक अलग है, तो मुंब प्लिम यह है कि रिक्षा वाले जो है, या मोटर साइकलिस्ट जो है, अगर हमने डिसाइड किया कि हम नहीं बजाएंगे हो, तो हटते ही नहीं, अभी बीच में अचाना खुता आ जाता है, गाय आ जाती है, तो हॉंक करने के बाद बचारी हो चली जाती है, तो या तो इसक इसकी खबरदारी लेनी चाहिए, कोई खुता नहीं आना चाहिए, इसकी खबरदारी लें, तो हॉंकिंग नहीं बजाना चाहिए, नॉइस प्लिशन नहीं होना चाहिए, बराबर है, लेकि मर्यादा में बजाएं, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि हॉंकि हॉंकि क्या है, अ तब तक उसको कंट्रोल में, क्योंकि कोई कोई ना बार बार बिला बज़े होन बजाते हैं, अब ये भी सही नहीं है, कोई बज़े है तो होन बजाओ आप, नहीं तो क्यों बजाएंगे, मैं तो हैसा करती हूँ, लेकिन हर एक ने जिम्मेदारी से काम लेना चाहिए, तो जो है, उस पे व्रिक्ष लगाने चाहिए, ताकि हमें ऑक्सिजन मिले भरपूर, क्योंकि हम कॉंक्रेट जंगल में, हम AC में रहते हैं, हमें ऑक्सिजन मिलना चाहिए, तो ऑक्सिजन मिलने के लिए हर एक बिल्डिंग ने, हर एक सोसाइटी ने, जो ये सोसाइटी होते हैं मतलब बिल्डिंग की उन्होंने ये जिम्मेदारी उठाना चलिए कि वो व्रुक्ष लगाएं और दुसरा कच्रे का निर्मुलन जीरो कच्रा बोहिम जारी करनी चाहिए तो परियावरन बच सकता है इसको कम से कम मतलब इस्तिमाल करो और जो है उसको रियूज करो इससे परियावरन बच सकता है क्या चीज चाहती है बहुत सारी फिल्मी हस्तियां रस्ते पे उतर के कर रही है अपने तरफ से प्रैत्न कर रही है लेकिन क्या है प्रैत्न जो है हर एक ने करना चाहिए ताली एक हाथ से नहीं बच दिया है तो ऐसा नहीं कि सिर्फ BMC का ये जिम्मा है जिम्मा हर किसी का है हर किसी ने अपना जो है जिम्मेदारी अगर उठाई तो मुझे लगता है दीरे और एक दिन में नहीं होने वाला ये सब तो कि इसके उपर इतना अन्याई हुआ है प्रत्वी के उपर और खास करके बंबई श साल लेकिन शुरुवात करनी चाहिए था तो कि आप सभी लोगों के माध्यम से मुंबई करों को ये जरीश करना चाहता हूं कि हमने लोगों का भीड देखते हुए लोगों का रिस्पॉंस देखते हुए इसको दो दीन बढ़ा दिया है तो भी उन्होंने आके उसका परियावरन के लोग जागरत हो रहे है और यह बहुत बड़ी बात है पिकरस आज के टाइम पर मुंबई हो देली ओ बहुत जादा पॉल्यूशन हो गया है और देली में अभी फिलाहल आप लोगों ने लास्ट टाइम देखा ही था कितना पॉल्यूशन हो गया था पुरा दुआ हो गया था पॉल्यूशन के वज़े से और मुंबई में भी कहीं ऐसा ना हो जाए पोजेगा सुनने को मिल्डा था मैं एक बार किसी ने मुझे बताया कि होटिंग लगी हुई थी कहीं पे बैंडरा में और वोटिंग काली हो गई तो यह बहुत ही बड़ी बात है कि मतलब अब जब होटिंग काली पड़ जा रही तो कितना पॉल्यूशन है आप समझ लो एक है दो दिन में तो यह सारे हम जो सांस ले रहे हैं तो हमें अंदर कहीं ने कहीं जा रहा है और आज देख रहे हैं आप लोगो वायरस जो फहला हुआ है यह सब पॉल्यूशन और य पॉल्यूशन से जान भी जा सकती है और हम हेल्दी रहेंगे तो अच्छे से जादा जीएंगे तो उसमें एक बहुत बड़ा साथ है पेंड पॉधों का जो हमें जिंदा रखते हो कि हेल्दी लाइफ और शुद्ध हवा देते हैं तो यह जरूरी है बॉत आप पेंड पॉ से ही बनती है पर जब तक बहुत ज़रूरत नहों तक प्लीज ना काटे बिकर्स यह हमारी जिंदगी है इस तरही हमें शुद्ध हवा देती है पानी देती है तो इसलिए जरूरी है यह पॉद्ध हैं जहां तक भी मैंने सोचा कि देर लाख लोग और यह लोग सब आईए देखिए कितनी सुंदर फूलों की प्रदरशनी है यहां फूल है वेजिटेबल्स है बहुत सारी चीज़े हैं आईए और देखिए और आपको पता चलेगा कि कैसे उगाते हैं यह भी आपको पता चल सकता है यह एक पर स्टेप है परियावरन को बचाने के लिए आ अजया से मिनियेचर होते हैं जिससे प्रोप्योर ओक्सिजन मिलता है आप फोटा चोटा करके अपना अपनी तरफ से अपना को सपोर्ट कर सकते हैं परियावरन के लिए और यह आप कीजिए आई और देखिए कि कैसे कितने सुंदर पूल कितने सुंदर पेड यहां पर है आप 21st को रिलीज हो रही है फिल्म प्लीज आईए और सपोर्ट कीजिए थांक यू देखिए फूल हमेशा खुशी लेके आते हैं खुशी का प्रतीक होते हैं तो डेफिनिटी मुंबई शेर में खुश्यों के प्रतीक के साथ में इक इतना बड़ा उत्सव हो रहा है और ह कि इतने बड़ी फूलों की प्रदिर्शनी देखेंगे वो नई नई फूलों की प्रजातियों से उनका परिशे हो और कम से कम जीवन में खुशी लेके हैं और एक डेफिनिटी हम नेचर की तरवी कनवर्ट होते हैं इस तरह के आईउजनों से इतने लोग नेचर को प्यार से लोग आई हुए आज यहां पे तरह आपकी फिल्म के वारे में हापी बात इसनी चलती है विकोज आप हमारी बात लोगा तक पहुंचा आते हैं और आपने खुब सारी पहुंचा है मेरी फिल्म 21 परवरी को रिलीज है और आज हम लोग यहां पर मोनारिशा को लेके आए मोनारिशा से भी ज्यादा सोनी तू बेव है तू आरिशों की हुवा हूँ लक लच के बो तल कच दीदा तुट गया बटन कड़क करके ओडीजे ओत नच दीदा नच दीदा ओडीजे ओत नच दीदा नच दीदा ओडीजे ओत नच दीदा ओडीजे ओत नच दीदा